सुबह के साढ़े दस बजे थे और आज मैं जहां जाने वाला था आपको आगे पता चल जाएगा, बहुत ज़्यादा मजा आने वाला है। बाकी भाई दस बजे तक मैं सिर्फ अकेला ही जाने वाला था और मैं दस बजे घर से निकलने वाला था स्टेशन के लिए। इतने में भैया तीनों भी रेडी हो गए। अगर लड़कियां होती ना भाई तो आधा दिन लगा देती रेडी होने में। बाकी अभी जो है कुछ ही देर में हमारी ट्रेन आ जाती है और हम उस पर बैठ कर हम आ जाते हैं भैया दिल्ली मेट्रो। अब मेट्रो से मुझे इसलिए जाना था क्योंकि ये बिल्कुल इजी रास्ता था भाई मेरे लिए, जहां मुझे पहुंचना था एरो सिटी। और जिस होटल में जाना था वो दिल्ली एरो सिटी के बिल्कुल आगे ही था। तो पहले मैं सोच रहा था कि मैं जाऊंगा और सीधा आ जाऊंगा, लेकिन अब तो तीन और थे मेरे साथ, तो मैंने इनको बोला कि पहले तुम घूम लेना कहीं पर और मैं इवेंट में चला जाऊंगा, उसके बाद जब मैं आ जाऊंगा तो रात को घूमते हैं। तो अभी ये कहीं और निकल गए थे भाई घूमने के लिए और मैं जा रहा था भाई एरो सिटी। अब कुछ ही देर लगी थी और मैं पहुंच गया था भैया दिल्ली एरो सिटी में। तो अभी आपको बता दूं कि यहाँ पर होने क्या वाला है, मैं आया कहाँ पर हूँ। तो भाई अभी जो है YouTube Creator Collective Event चल रहे हैं। ये इवेंट जो है ऐसा नहीं है कि दिल्ली में ही होगा बस और एक ही दिन होगा, ऐसा नहीं है। ये अलग-अलग जगह पे अलग-अलग डेट पे भैया अलग-अलग टाइम पे चलते रहते हैं। तो फिलहाल अभी जो है नौ दिसंबर को ये दिल्ली में स्टार्ट हो गया है, नौ दस ग्यारह तक ही ये चलेगा, सुबह शाम दो टाइम होता है ये। तो इसमें जो है बहुत आसपास के क्रिएटर को जो है चला जाता है भैया मेल वगैरह इनविटेशन, तो जहां उनको पास लगता है वहीं के लिए अप्लाई कर देते हैं। तो मैंने नौ तारीख को कर दिया था भाई शाम के टाइम। मैंने सोचा कि थोड़ा सा घूम भी लेंगे और देख भी लेंगे कि भाई इसमें है क्या। ये पहले तो नहीं होते थे क्रिएटर कलेक्टिव इवेंट, तो फिलहाल अभी हो रहे हैं। और मैं बहुत पहले आ गया था तो अभी तक कोई ज़्यादा क्रिएटर यहाँ पर नहीं आए थे। मुझे टेबल नंबर सेवन मिल गया था। अभी तक ये समझो कि मेरी ना दूसरी तीसरी एंट्री मेरी ही थी भाई शाम वाले में। वैसे तो पहले हो चुका था एक दोपहर को, लेकिन अभी जो है शाम को था। अब भाई मुझे भी देखना था कि इस इवेंट में होगा क्या, क्योंकि मैं बहुत सारे इवेंट में वैसे गया हूँ और सच बताऊँ तो ये इवेंट उन सबसे मुझे ज़्यादा छोटा ही लगा, कुछ खास नहीं था इसमें, ठीक ठाक था यार, मज़ा आया बहुत ज़्यादा। जब हम कहीं घूमते तो बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती है, मज़ा भी आता है।
Hello, thank you so much everyone. Uh, it's a warm welcome. बहुत सारे सो मेनी हैप्पी फेसेस मुझे दिख रहे हैं यहाँ पे जिनसे मैं मिलता रहता हूँ।
अभी इस वाले इवेंट में महात्मा जी टेक्निकल और राजग्रोवर भी आए हुए थे, तो इन्होंने थोड़ी बहुत स्पीच वगैरह दी। उसके बाद फिर एक हमसे गेम खिलवाया गया था, वो इजी ही था, कुछ उसमें ज़्यादा नहीं था। और फिर चैलेंज वगैरह कुछ हुआ था। मैंने ज़्यादा शूट नहीं किया क्योंकि सच बताऊँ तो भाई मैं vlog शूट करने वाला ही नहीं था, मैं तो बस वैसे ही वीडियो बना रहा था। फिर मैंने जब कुछ पोस्ट डाली तो बहुत ही कमेंट आई कि भाई vlog भी आएगा क्या, तो मैंने सोचा कि क्यों ना बता दूं भाई। और फिर हमें कुछ मिला था तो भी आपको दिखा दूंगा कि उसमें है क्या। वैसे हमें एक चैलेंज भी दिया था इन्होंने रील बनाने का, तो हमने बना ली थी लेकिन डाली नहीं भाई, टाइम कंप्लीट हो गया था हमारा। तो अभी जो है छः बज गए थे, खाना वाना खाते हैं। मैं ज़्यादा नहीं खाता यहाँ से क्योंकि यहाँ पर नॉन वेज था। मैं जिस भी इवेंट में जाता हूँ ना भाई वहाँ पर नॉन वेज ज़रूर मिलता है और वेज से ज़्यादा ही मिलता है, तो मुझे ये अच्छा नहीं लगता यार। मैंने आज तक खाया भी नहीं भाई नॉन वेज। अब फोटो वगैरह क्लिक करके और ये गुडीज लेकर यहाँ से निकल जाते हैं। रात ही हो गई थी। अब अकेला होता तो मैं सीधा घर की तरफ ही जाता, लेकिन भाई फ्रेंड आए हुए थे तो जो इंडिया गेट पर थे, अब मुझे वहीं पर निकलना था। अब वैसे ही मैं बहुत कम निकलता हूँ यार, और पहले तो मैं इवेंट में भी नहीं जाता था, लेकिन जब से मैं मेटा क्रिएटर डे में गया हूँ ना यार, उसके बाद तो ना मुझे मजा आने लग गया भाई, मैं निकल जाता हूँ अब तो कहीं भी।
वैसे मैं कुछ दिन से लाइव भी नहीं आ पा रहा क्योंकि यार मेरी इतना थोड़ी सी तबीयत भी खराब है यार, गला मेरा बहुत ज़्यादा खराब है। अब मैं वॉइस ओवर कर रहा हूँ, अब भी भैया मेरी तबीयत खराब ही है। अब ये vlog मैं पूरा शूट नहीं कर रहा था भाई कि मैं कहाँ जा रहा हूँ, क्या है। अगर मुझे vlog डालना होता ना तो मैं पक्का और भी ज़्यादा शूट करता, लेकिन मुझे डालना ही नहीं था यार, मैं तो वैसे ही रिकॉर्डिंग कर रहा था, मैंने आपको पहले ही बताया। तो थोड़ा बहुत एडजस्ट कर लेना यार, ऊपर नीचे हो गया होगा थोड़ा अब मैं कॉल करता हूँ और पहुंच जाता हूँ भैया अपने एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर के पास। ये ये खाने लग रहे थे भाई, तो इनसे मैं लेकर खाने लग जाता हूँ। और ये एक टीम थी भैया कैंपर की, पता नहीं भाई किसके, किसी को कहीं भी मिले तो बता देना, पाँच रुपये इनाम मिलेगा। अब ये तो यहाँ पर घूम चुके थे लेकिन मैं नहीं घूमा था, इसलिए मैं इनको दोबारा से लेकर आ जाता हूँ। और यहाँ पर हम थोड़ी बहुत फोटो क्लिक करते हैं, उसके बाद हम घूमते हैं भैया सीपी में।
बादल बरसे मैं देखूं तुझे आंखें भर के तू लगे मुझे पहली बारिश की दुआ तेरे पहलू में रह लूं मैं तुझको पागल कह लूं तू गम दे या खुशियां सह लूं साथिया।
फिर उसके बाद मैंने यहाँ पर एक लड़की देखी जो कि कॉपी बनाने लग रही थी। देखो हो सकता है ये इसकी खुद की भी हो, लेकिन हो सकता है ये किसी और की भी बना रही हो। यहाँ पर रात को पब्लिक बहुत ज़्यादा आती है और आते जाते इनको देखते हैं तो बुरा तो देखो सभी को लगता ही है भाई, लेकिन वही है ना यार, ऊपर वाले की मर्जी है भाई, अब कुछ भी हो सकता है। ए, कौन क्या काम किस लिए कर रहा है किसी को कुछ नहीं पता भाई। तो भगवान इनको हमेशा खुश रखे। बाकी उसके बाद हम यहाँ से निकल गए थे। आज का दिन बहुत ज़्यादा अच्छा था भाई मेरा, मैं पहली बार ऐसे रात को दिल्ली में घूमा होगा, मज़ा ही आ गया। लेकिन लेट भी बहुत ज़्यादा हो गए थे हम, रात के ग्यारह बारह बज चुके थे भाई। तो अब देखते हैं भाई इसके अंदर है क्या, और ये हालत देखो भाई इसकी कैसी हो गई बैग के अंदर, यहाँ से तो ये फट भी गया है। खैर कोई बात नहीं, वैसे मैं इसको अच्छे से रखूंगा, फेंकूंगा नहीं मैं इसको भी। तो इसके अंदर से जो सबसे पहले निकलेगा भाई वो क्या है, कबूतर है क्या भाई? निकल जाना यार, एक हाथ से निकल नहीं रहा ये, लो। तो सबसे पहले तो भैया इसमें ये कैप है, इसके साथ मैंने कुछ फोटो भी क्लिक की थी, वो देख लेना आप। क्वालिटी तो इसकी ठीक ही है, बस ये उतरे ना यार, ये ना उतरे इसका। बढ़िया भाई, मस्त है। अब इसके अंदर एक ये लव लेटर है क्रिएटर कलेक्टिव का, तो अगर आपको पढ़ना है तो लो आप पढ़ भी लेना इसे, ठीक है। इसे भी साइड रखते हैं अभी। इसके अंदर कुछ ज़्यादा तो नहीं है, एक ये यूट्यूब की डायरी है, तो इसकी भी थोड़ी सी हालत ख़राब हो गई है, ज़्यादा नहीं हुई है, मस्त है। बाकी ये भी ब्लैक और रेड में ही है सब कुछ। अरे ये क्या भाई, ये ये कैसी डायरी है ये तो पूरी, अरे यार पेंटिंग वेंटिंग बनानी है क्या इस पे? मुझे लगा लाइन वाइन तो होगी इस पे, नहीं भाई कुछ भी प्रिंट है अंदर, देख रहे हो, एक इंडेक्स का पेज नहीं है भाई इस पे, तो कुछ भी नहीं है, बिल्कुल ही सफेद है तो अंदर से। इस पे इसके पेज भाई ये ठीक है यार, इस पे पेंटिंग वेंटिंग बनाओ, कुछ भी लिखो रफ।
हम्म सही है भाई, मुझे नहीं पता था ये अंदर से ऐसी होगी, बाकी ठीक है जैसी भी है, बढ़िया है, ऐसी है। अब और क्या है इसके अंदर भाई, और कुछ भी नहीं है, बस एक ये है जो हाँ ये तो मैंने वैसे ही रख दिया था इसमें। और इसके अंदर है एक पेन। भाई ये पेन ऐसा वैसा पेन नहीं है, देख रहे हो इस पे यूट्यूब का भी लोगो है, बहुत ही प्यारा लग रहा है भाई पेन। ऐसी चीजें ना आपको बाजार में मिल जाएगी, अगर आप देखोगे ना आपको ये प्रिंटेड वगैरह बहुत सारी चीजें मिल जाएगी, आप खुद भी प्रिंट करवा सकते हो। लेकिन जो मजा तब ये देते हैं ना और जो उस चीज में मजा होता है ना वो अलग ही होता है भाई। अब इस पे प्रिंट है, अगर मैं चाहूँ तो इस प्रिंट को ना कहीं पचास सौ रुपये में वैसे भी करवा लूँ किसी कैप को, लेकिन ये कैप अब वहाँ से मिले ना तो अब इसकी कीमत यार मेरे लिए ना बहुत ज़्यादा है। मतलब अगर कुछ कोई मुझे दो तीन हज़ार रुपये भी देना तब भी मैं ये शायद दूंगा नहीं, क्योंकि अब ये मुझे रखनी है अपने पास ताकि मुझे याद रहे कि मुझे ये वहाँ से मिली थी। ठीक है, और ये पेन भाई इसे ऐसे घुमाओ तो ये निकल जाएगा आगे से, ये रहा। ठीक है, कुछ इस तरह से है, बहुत हैवी है यार, क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है इस पेन की। तो ये सब था भाई इसके अंदर, और बस कुछ नहीं था इसमें, यही मेरे लिए बहुत ज़्यादा खास था। इसे ऐसे ही रख देता हूँ मैं, इसे यूज नहीं करूँगा। पेन को यूज कर लेंगे, रख दूंगा इसमें बाद में, लेकिन फिलहाल इसी में ठीक है। कैप को यूज कर लेंगे बाद में। तो वहाँ पर मैंने बहुत सारे क्रिएटर देखे जो मुझे जानते थे और बहुत सारे ऐसे क्रिएटर जिनको मैं जानता था भाई। तो खुश हुई यार, नए नए क्रिएटर से भी मिले और अच्छा लगता है यार ऐसे कहीं घूमते हैं कुछ सीखने को मिलता है। तो अगर आप भी क्रिएटर हो तो लगे रहो यार, एक दिन आप भी जरूर कामयाब हो जाओगे। बाकी जो भी मैंने रिकॉर्ड किया वो सब मैंने आपको दिखा दिया है, ज्यादा मैं कुछ रिकॉर्ड नहीं कर रहा था यार, मैंने पहले ही बताया आपको। जब मैं कहीं घूमने जाता हूँ ना, देखो मैं vlog तो डेली नहीं बनाता, मैं कभी-कभी जाता हूँ बाहर, तो मैं ये सोचता हूँ कि आज तो कम से कम हम अच्छे से इंजॉय कर ले। अब अगर फिर से फ़ोन लेकर vlog बनाए तो यार वो भी एक तरह का काम ही हो जाता हमारा। तो फिर तो जो भी मैंने रिकॉर्ड किया मैंने बाद में वॉइस ओवर डाल के आपको दिखा दिया है। आपको कैसी भी लगी हो भाई वीडियो लाइक कर देना। मैं ये वीडियो पहले ही डाल देता लेकिन मेरी तबीयत खराब थी तो पहले नहीं डाल पाया। तो सब्सक्राइब भी कर लो भाई, अब जल्दी ही लाइव करेंगे फिर से।